चलिए शुरुआत करते हैं आज के न्यूज़पेपर की। हम सबसे पहला जो editorial हम देखने वाले हैं वो भारत और बांग्लादेश के रिलेशन को बताता है। हाल ही में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना भारत की विजिट पर आई थी, तो उसका क्या-क्या आउटकम निकला है, इसके अलावा दोनों के बीच के जो रिलेशन है वो किस प्रकार से मजबूत होते जा रहे हैं और दोनों के बीच में कौन-कौन से अभी ऐसे मुद्दे हैं जिन पर डिस्कशन, जिनका सॉल्यूशन निकालना आज भी बाकी रह गया है, इस editorial में हम समझने की कोशिश करेंगे। भारत और बांग्लादेश के जो संबंध है, द्विपक्षीय सहयोग का एक मॉडल प्रस्तुत करता है और या फिर इसको हमें मॉडल के रूप में विकसित करना है। तो हमारे बीच में जो स्पेशल बॉन्डिंग है, इस बॉन्डिंग को बढ़ावा देने के लिए शेख हसीना सरकार के योगदान को स्वीकार करने की आवश्यकता है। ठीक है, हमारे दोनों के बीच में, दोनों कंट्री के बीच में जो बॉन्डिंग चली आ रही है, तो इसके लिए शेख हसीना सरकार के योगदान को हमें स्वीकार करने की ज़रूरत है कि उन्होंने भी कुछ ना कुछ योगदान दिया है। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना भारत की यात्रा पर आई थी पाँच से लेकर के आठ सितंबर के बीच में। इसी यात्रा के दौरान क्षेत्रीय महत्व के साथ साथ अपने द्विपक्षीय जो बायलैटरल रिलेशनशिप है, पॉलिटिक्स में काफ़ी गहराई यहाँ पर हमको दिखाई देती है। दिल्ली और ढाका दोनों ही कंट्री अच्छी तरह से जानती हैं कि दोनों के बीच में अभी जो रिलेशनशिप चल रहे हैं उस समीकरण को हमें ठीक-ठाक करना है, अपने सहयोग को लगातार मजबूत और गहरा बनाना, आने वाली जो चुनौतियां हैं उनका भी हमें सामना करना है। तो देखिए, दिल्ली पहुंचने से पहले सुश्री हसीना ने दोनों देशों के बीच स्पेशल बॉन्डिंग के महत्व को बताया था, जहां एक ने दूसरी की सहायता करी। कैसे सहायता करी? जब बांग्लादेश आज़ाद हो रहा था, जब शेख हसीना के पिता की हत्या करी गई थी, तो उस टाइम ने भारत ने काफ़ी मदद किया था बांग्लादेश की। तो जब से प्रधानमंत्री ये बनी हैं, फिर से जब ये चुनाव जीती हैं, तब से ही स्पेशल कोऑपरेशन हम दोनों देशों के बीच में देख रहे हैं, कंटिन्यू बढ़ते ही जा रहा है। तो जब इनके पिता की हत्या करी गई थी, जिसको एक राष्ट्रीय आपदा के रूप में जाना जाता है, तो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और बाद की जो सरकारें आई थी, इन्होंने उनको आश्रय दिया, उनकी फैमिली को आश्रय दिया, सुरक्षा और समर्थन दिया गया हसीना की। ठीक है, तो प्रधानमंत्री के रूप में उन्होंने सत्ता संभालने के तुरंत बाद भारत विरोधी विद्रोही समूहों के खिलाफ काफ़ी कड़ी लड़ाई लड़ी थी। तब से दोनों सरकारों ने सम्मेलनों के आदान प्रदान किए। लंबे समय से लंबित जो भूमि समुद्री सीमा संबंधित कुछ पुरानी समस्याएं थीं, उनको निपटाने में दोनों देश लगे रहे। चार ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर के हमेशा चर्चा रहती है। पहली बात यह है रोहिंग्या को लेकर के, भारत अपने यहाँ पर रोहिंग्या को बिल्कुल भी सेटल नहीं करने देना चाहता है, ठीक है। लेकिन बांग्लादेश क्या चाहता है? बांग्लादेश चाहता है कि इनकी कुछ व्यवस्था भारत के द्वारा की जाए। दूसरी बात यह है, बांग्लादेश ये भी चाहता है कि जो म्यांमार है, म्यांमार से जो लोग आ रहे हैं यदि यहाँ पर, तो उनको हम सेटलमेंट करें। तो सबसे पहला जो मामला है वो 2017 में म्यांमार से जो भागे 1.1 मिलियन रोहिंग्या थे ना, उनकी निरंतर उपस्थिति ने अर्थव्यवस्था और सामाजिक सद्भाव पर बहुत प्रेशर डाला है। हसीना का कहना है कि भारत इतना बड़ा देश है, वो इनको एडजस्ट कर सकता है। इसके साथ साथ में वो म्यांमार में उनकी शीघ्र वापसी की सुविधा के लिए भारत से कुछ सपोर्ट चाहती है। दूसरी बात यह है तीस्ता नदी को लेकर के, तीस्ता नदी का जो पानी है उसके बंटवारा को लेकर के दोनों में विवाद चलते रहता है, तो दोनों में जो है सहमति नहीं हो पाई है। 2011 से ही ये लंबित है। इसके अलावा चौवन जो और भी छोटी मोटी नदियां हैं, इनके मैनेजमेंट को लेकर के लगातार शिकायतें होती रही। तीसरे नंबर की बात है, बांग्लादेश और चीन के जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी क्लोज होते जा रहे हैं। सुश्री हसीना ने इस बात पर जोर दिया है कि अगर भारत और चीन के बीच मतभेद थे तो वो अपनी नाक नहीं रखना चाहती है। उनका कहना है कि देखो, यदि आपके और चीन के साथ में रिलेशनशिप ख़राब है तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम किसी के साथ में अपना संबंध ना रखें। चौथे नंबर की बात यह है, उन्होंने ये माना है कि उनकी सरकार धर्मनिरपेक्ष नीति के बावजूद हिंदू अल्पसंख्यकों के खिलाफ घटनाएं हुई हैं, लेकिन उनकी सरकार ने उपद्रवियों के खिलाफ कार्रवाई करी है। हो सकता है कि बांग्लादेश में भी कुछ कुछ छिटपुट घटनाएं अल्पसंख्यकों की हुई हों, लेकिन उनको सपोर्ट करती है बांग्लादेश की सरकार। उनका कहना है ये केवल बांग्लादेश अकेला नहीं है, ऐसी घटनाएं तो हम भारत में भी देखते हैं, इसलिए कोई नई बड़ी बात नहीं है। अब इसके बाद आप समझने की कोशिश करिए कि ये जो यात्रा रही थी इससे क्या-क्या हमको स्पेसिफिक आउटकम निकल करके सामने आया है। भारत के कुछ ऑफिशियल्स हैं जिन्होंने आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई करा है कई सारे specific outcome mister miss Sheikh Hasina के डिस्कशन जो हुआ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ में। पहली बात तो ये थी, there was a agreement to continue close security cooperation. पहला जो सबसे बड़ा मुद्दा था वो सिक्योरिटी को लेकर के था कि सिक्योरिटी कोऑपरेशन दोनों देशों के बीच में बढ़ते ही जाएगी, उसको हम क्लोज करते ही जाएंगे। काउंटर टेररिज्म को लेकर के, बॉर्डर में जो क्राइम हो रहे हैं उसको लेकर के, बॉर्डर मैनेजमेंट को लेकर के, ठीक है, तो सब ये पहली बात हो जाती। सेकंड नंबर की जो बात सामने निकल करके आई थी, दोनों ही देश ने रिकमिट किए हैं, रिकमिट किए हैं, इसका मतलब क्या हुआ, कमिटमेंट किए हैं फिर से।
कुल मिलाकर के रिकमिट करने का मतलब होता है परिभाषित करना, किसी चीज़ के बारे में कुछ और डिटेल शेयर करना। Enhancing their development partnership which is already quite extensive and multifaceted. इसमें बताया जा रहा है कि हाल ही में जो डेवलपमेंट पार्टनरशिप चल रही है इसको हम और भी ज़्यादा इन्हेंस करेंगे, ठीक है। मल्टीफैसेटेड मतलब जिसके कई सारे पहलू हैं, कई सारे साइड हैं। तीसरे नंबर की बात यह है, वो लोग एग्री हो गए थे कि हम बिल्ड करेंगे रेजिलेंट सप्लाई चेन को। भारत से कोई चीज़ वहाँ जा रही है, बांग्लादेश से कोई माल अपने यहाँ आ रहा है, तो ये जो सप्लाई चेन है ना, ये काफ़ी रिजिलेंस होना चाहिए, ठीक, लचीला होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी इसमें होना चाहिए। Between two countries and across the region, पूरे रीजन भर में भी सप्लाई चेन प्रभावित नहीं होना चाहिए, कंटिन्यू हमारे यहाँ पर आयात निर्यात होना चाहिए। एक सिग्निफिकेंट डिसीजन क्या था, लॉन्चिंग की गई कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट 2022 में। And to conclude negotiations by the time Bangladesh graduates from least developed countries status in 2026। यह एक वर्ड जो यूज़ किया गया है, Bangladesh graduates from least developed country status in 2026। बताया जा रहा है कि 2026 तक बांग्लादेश अपने विकास का स्टेटस को चेंज कर चुका होगा। यदि वो कम डेवलपमेंट वाला है तो उससे थोड़ी सी लेवल में वो एक स्टेप हाई हो जाएगा। फाइनली बात करें तो दोनों देशों की लीडर ने फेवर किया था एक्सपांडिंग कनेक्टिविटी। दोनों देश चाहते हैं हमारे यहाँ की जो कनेक्टिविटी है रेल के माध्यम से, रोड के माध्यम से, इनलैंड वाटरवेज जैसे कि नहर से, नहरों के माध्यम से, नदियों के माध्यम से एक देश से दूसरे देश यदि हमें जाना है। इसके अलावा कोस्टल जो शिपिंग लिंकेज है, ये सारी चीज़ों को बढ़ावा देना चाहते हैं, जिसको हम कह रहे हैं कनेक्टिविटी को बढ़ावा देना। दोनों ही देश एग्री हो गए थे कि हम बिल्ड करेंगे impressive successes achieved in the past decade in this sphere. तो जो भी हमने अभी तक सफलता हासिल करी है उसको हम कंटिन्यू जारी रखेंगे। वहीं यदि आप देखोगे इकोनॉमिक जो रिलेशनशिप रहे थे दोनों देशों के बीच में काफ़ी अच्छी तरह से डेवलप हुए हैं। दोनों देशों के बीच में जो बायलैटरल ट्रेड था वो टच कर गया है 18 बिलियन डॉलर को। लॉजिस्टिक फॉर पावर ट्रेड, ठीक है, वहीं यदि आप लॉजिस्टिक की बात कर लो पावर ट्रेड के बारे में, between Bangladesh and its neighbours India, Nepal and Bhutan have been put in the place.
अब हम बात कर लेते हैं ऐसी इशू को लेकर के जो कि बांग्लादेश की तरफ से उठाए गए थे, क्या उनका कुछ हल निकला है या नहीं निकला है। पहले नंबर की बात हो गई रोहिंग्या, रोहिंग्या जो मुसलमान हैं उनको लेकर के, रखाइन स्टेट पर जो रहने वाले हैं रोहिंग्या। बांग्लादेश इनका सपोर्ट करता है, ठीक है, इनको शेल्टर प्रोवाइड करता है, तो इसमें भारत ने बांग्लादेश का समर्थन किया है। Made an assurance of more material assistant, और कहा है कि हम भी इसमें आपकी हेल्प कर सकते हैं। And reiterated its previous position to support their safe, sustainable and expeditious return. Bharat अभी भी ये चाहता है कि जो रोहिंग्या यदि हमारे देश में आ रहे हैं तो हम उनको सेफ तरीके से वापस भेज दें। इसके अलावा इंडिया और कुछ अधिक नहीं कर पाए। जैसा कि एक्सेप्ट किया जाता है, there was no resolution of Teesta question. Teesta नदी के जल बंटवारे को लेकर के भी किसी प्रकार का सॉल्यूशन यहाँ पर नहीं निकला था। लेकिन यदि आप देख लोगे कुछ महत्वपूर्ण मूवमेंट हुए थे दोनों गवर्नमेंट की तरफ से, ये लोग एग्री हो गए हैं। जो कुशियारा रिवर है जो कि बॉर्डर बना रही है भारत और बांग्लादेश, ठीक है, तो इसके वाटर के शेयरिंग को लेकर के यहाँ पर एग्रीमेंट ज़रूर हो गया है। इसके साथ साथ में वो एग्री हो गए हैं कि हम डेटा को एक्सचेंज करेंगे ऑन अदर रिवर्स, जो अदर रिवर्स और भी जो नदियाँ हैं वहाँ उनके डेटा को हम से एक्सचेंज करेंगे, सेटअप करेंगे उनकी प्रायोरिटीज़ को and begin formulating the framework, और हम फ्रेमवर्क बनाएंगे the interim water sharing arrangement, जिसको बोला गया है क्या, the interim water sharing agreement. अब बांग्लादेश की हाल ही में जो कंडीशन चल रही है वहाँ की वर्तमान परिस्थिति को यहाँ पर बताया जाता है। इंडिया की हम बात करें, there are continue worries about cumulating and adverse impact of corona. Bharat में कोविड नाइन्टीन का एडवर्स इम्पैक्ट पड़ा है। यूक्रेन का वार ऑन बांग्लादेश इकोनॉमी, ठीक है, कोरोना के चलते चलते हम भी प्रभावित हुए, बांग्लादेश भी प्रभावित हुआ और यूक्रेन के युद्ध के चलते चलते भी बांग्लादेश की जो इकोनॉमी प्रभावित हुई है। कंट्री ने फेस किया है बहुत सारे प्रोटेस्ट को, लोग गली में उतर रहे हैं। क्यों? क्योंकि फ्यूल का जो प्राइसेस है वो हाई हो जा रहा। And erosion of foreign currency reserve, ठीक है, उनके यहाँ जो फॉरेन करेंसी का रिजर्व पड़ा हुआ था, डॉलर पड़ा हुआ था, वो धीरे धीरे ख़त्म होते जा रहा है। And a deepening financial crisis, और वहाँ पर भी कुल मिलाकर के आप देखोगे तो फाइनेंशियल क्राइसिस दिखाई दे रहा है।
तो इन्फ्लुएंस बढ़ते जा रहा है किनका, फंडामेंटलिस्ट फोर्सेस का, एक्सट्रीमिज्म का, and radicalisation poses a serious danger to the political stability. इससे वहाँ की जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है ना वो खतरे में जा सकती है, क्योंकि जब इस प्रकार के प्रदर्शन हो रहे हैं तो जो अपोजिशन वाली पार्टी है ना उसको एक प्रकार से समर्थन मिल जाता है आवाज़ उठाने का। Thus the contours of combined challenges before the Sheikh Hasina government as it faces parliamentary election in 2023 become clear. कुल मिलाकर के 2023 में जो चुनाव होने वाला है उसमें बहुत सारी चीज़ों को शेख हसीना फेस करने वाली है। तो जो बांग्लादेश के सिटीजन्स हैं वो इलेक्ट करेंगे उनकी नेक्स्ट गवर्नमेंट को, but they should know that the contribution of Sheikh Hasina and the Awami League government to building a strong relationship with their largest neighbour is enormous and widely appreciated in India. वहाँ के लोग अच्छी तरह से जान रहे हैं भारत और बांग्लादेश के बीच में रिलेशनशिप बहुत बढ़िया रहे हैं, आज भी दोनों के बीच में बहुत अच्छे तरह से सहयोग चल रहा है, ये वहाँ की जनता जानती है। और वहाँ के जो लीडर रहे हैं ना उन्होंने क्राफ्ट किया है, रचना करी है एक रोल मॉडल की, ताकि जो बायलैटरल और रीजनल कोऑपरेशन है ना वो एक मॉडल का रूप ले सके। It deserve to be protected and strengthened whatever the future may be hold. लेखक का कहना है कि सरकार रहे चाहे मत रहे, लेकिन ये जो हमारे बीच के संबंध है ना वो कंटिन्यू जारी रहना चाहिए। इसके बाद वाला जो editorial है हम यूएपीए एक्ट को लेकर के देखने वाले हैं। यूएपीए एक्ट का किस प्रकार से गवर्नमेंट के द्वारा, पुलिस के द्वारा मिसयूज़ किया जाता है और फाइनली केस जब सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंचता है फिर अंत में फिर वही बात सामने आ जाती है कि इसका मिसयूज़ ज़्यादा किया जाता है। यूएपीए जिसको हम हिंदी में बोलते हैं गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट। इसका मतलब ये हो गया, इस कानून का मुख्य काम है आतंकी गतिविधियों को रोकना। इस कानून के अंतर्गत पुलिस ऐसे आतंकियों, अपराधी या फिर लोगों को चिन्हित कर लेती है जो आतंकी गतिविधियों में शामिल होते हैं। इसके लिए लोगों को तैयार करते हैं या फिर ऐसी गतिविधियों को वो बढ़ावा दे रहे हैं। इस मामले में एनआईए को काफ़ी पावर मिल गई। यहाँ तक कि एनआईए के जो महानिदेशक होते हैं, चाहेगा तो किसी मामले की जांच के दौरान वो संबंधित शख्स की संपत्ति की कुर्की जब्ती भी कर सकते हैं। 1967 में ये कानून आया था और 2019 में फिर इसमें कुछ संशोधन किए गए और भी ज़्यादा कानून को सरकार ने मजबूत कर दी थी।
इस कानून को संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक के अंतर्गत जो हमें बेसिक फंडामेंटल राइट्स दिए जाते हैं, उस फंडामेंटल राइट्स के ऊपर अंकुश लगाने, उसको रोकने, उसको कम करने के लिए पावर दी गई है। जैसे कि आप फ्रीली बोल सकते हो, फ्रीली इकट्ठे हो सकते हो, फ्रीली किसी की आलोचना कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आपकी बेसिक फंडामेंटल राइट के अंतर्गत ज़्यादा आती हैं। पिछले कुछ सालों में आतंकी गतिविधियों से संबंधित पोटा और टाडा जैसे कानून खत्म कर दिए गए, लेकिन यूएपीए आज भी मौजूद है और पहले से ज़्यादा मजबूत कर दिया गया है। 2019 में इसमें कुछ सुधार किया गया, संशोधन किया गया। इसमें जब नया इसको किया गया तो किसी व्यक्ति को भी जांच के आधार पर आतंकवादी घोषित कर सकते हैं, पार्टिकुलर एक आदमी को। पहले यह शक्ति केवल किसी ग्रुप को लेकर के थी, यानी इस एक्ट के अंतर्गत किसी संगठन को आतंकवादी हम घोषित कर देते थे। सदन में विपक्ष को आपत्ति पर गृह मंत्री अमित शाह का कहना था, आतंकवाद को जड़ से मिटाना सरकार की प्राथमिकता, इसलिए ऐसा हमने करे हैं। कुछ बातें यहाँ पर देख लीजिए। यूएपीए के अंतर्गत यदि आपके ऊपर केस दर्ज हो जाता है तो आपको अग्रिम जमानत नहीं मिल सकती। यहाँ तक कि अगर पुलिस ने उसको छोड़ दिया हो तब भी उसे अग्रिम जमानत नहीं मिल सकती है। मतलब सेक्शन 43 डी पाँच के मुताबिक कोर्ट शख्स को जमानत नहीं दे सकता अगर उसके खिलाफ प्रथम दृष्टया केस बन गया है। एडिटोरियल की हम शुरुआत करते हैं तो शुरुआत में ही बताई जाती है कि रिलीफ तो मिला कम से भी कम। सुप्रीम कोर्ट ने एक्सपोज किया है tenuous nature of UAPA cases, मतलब एकदम कमज़ोर केसेस, इसमें कोई दम ही नहीं रखा। ये जो केसेस किया गया था कप्पन, जो जर्नलिस्ट कप्पन थे उनके ऊपर। इस प्रकार के जो केस आप देख रहे हैं, लोगों के ऊपर यूएपीए एक्ट की धारा लगा दी जाती है और उनको जेल में डाल दिया जाता है। क्यों? क्योंकि वो जनता को सच दिखाते हैं, आवाज़ उठाते हैं, सरकार की कमियों को उजागर करते हैं। ऐसे लोगों के ऊपर यूएपीए एक्ट की धारा लगाना कोई कॉमन अनकॉमन नहीं है, ठीक है, ये एक कॉमन बात है। इनको क्या है ना, हाथरस में जो लड़की का रेप हुआ था उससे रिलेटेड ये जांच पड़ताल के लिए जा रहे थे, पत्रकार थे ये। उसी दौरान पुलिस ने इनको इनकी गिरफ्तारी करी, इनके ऊपर यूएपीए एक्ट लगाया गया। इनको कहा गया कि ये जो मुसलमान का एक संगठन नहीं है क्या, उस संगठन से रिलेट करते हैं, ऐसे ऐसे इनके ऊपर आरोप लगाए गए। इसके साथ साथ में दो जो ग्रुप हैं उनको लड़वाने का काम इन्होंने किया, इस प्रकार के आरोप लगाए गए थे। सुप्रीम कोर्ट का कहना है ऐसा <coughs> कोई रीज़न ही नहीं है जिससे हम यही कह सकते कि हम इनको जमानत नहीं दे सकते हैं।
एक और बात यहाँ पर निकल के सामने आ रही है कि एक व्यक्ति जो कि कोई पीड़ित महिला है, पीड़ित लड़की है, उसकी जानकारी जुटाने के लिए, ठीक है, उसको सपोर्ट करने के लिए आगे जा रहा, आप उसको कैसे अपराधी घोषित कर सकते हैं जबकि वो समाज के लिए काम कर रहा है। पहली बात यह है, इसलिए इनके ऊपर ये लागू ही नहीं होता। दूसरी बात, यूएपीए मतलब आप इसको आतंकवादी बोल रहे हो, ये भी सब गलत ग्राउंड है। इस आधार पर आप ये नहीं कह सकते कि हम उनको जमानत नहीं दे रहे हैं फोर्टी फाइव डी फाइव के अनुसार, ठीक है, फोर्टी थ्री डी फाइव के अनुसार, ठीक है, जिसमें यूएपीए के अंतर्गत बेल को डिनाई किया जाता है। लेकिन दिक्कत वाली बात ये हो गई है कि दो साल से ये जेल में है, ठीक है, इतना लंबा टाइम बिल्कुल नहीं लगना चाहिए था। इसमें जुडिशरी काफ़ी कमज़ोर पड़ गई है कि दो साल तक कोई व्यक्ति जेल में रहा, इसके बाद उसका सुनवाई हो रही है, आज, आज जाके उसको रिहाई मिली है, उसको तो कुछ राहत मिली है। इसमें कुछ ऐसे नियम कानून लाना चाहिए जिसमें पुलिस गलत तरीके से किसी का शोषण ना कर सके, किसी कानून का मिसयूज़ ना कर सके। इसके बाद हम देखते हैं न्यूज़ को। पहली न्यूज़ हम देखने वाले हैं <clears throat> स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती <clears throat> के बारे में। निन्यानवे साल की उम्र में इनकी डेथ हो गई है, ठीक है। ये द्वारका पीठ के शंकराचार्य थे। द्वारका पीठ के शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती <clears throat> जिनको हम जानते थे रिवोल्यूशनरी साधु के रूप में, क्योंकि ये पार्टिसिपेट करते रहते थे इन द फ्रीडम स्ट्रगल। इन्होंने पार्टिसिपेट किया था आज़ादी के स्ट्रगल में। Who spoke his mind on religious and political issues and question the deification of Sai Baba of Shirdi. मतलब शिरडी के जो साई बाबा है ना, इनके ऊपर भी इन्होंने क्वेश्चन उठाए थे, जिनको हम गॉड के रूप में ट्रीट करते हैं। <clears throat> इनकी एज हो गई है कार्डियक अरेस्ट के चलते चलते उनके आश्रम में मध्य प्रदेश संडे के दिन 99 इनकी उम्र बताई जा रही है। स्वामी स्वरूपानंद जो कि शंकराचार्य थे द्वारका शारदा पीठ के, कहाँ पर, गुजरात में, एंड ज्योतिष पीठ है उत्तराखंड में, ये दोनों के शंकराचार्य थे। Had been unwell for over year, एक साल से इनकी तबीयत ठीक नहीं चल रही थी। बताया जा रहा है Swami Sadanand Maharaj, Swami Sadanand Maharaj second in command हैं ऑफ द द्वारका पीठ, ऐसा कहा जा रहा है, जिसको दांडी स्वामी के नाम से हम जानते हैं। इनको भू समाधि दी जाएगी, मतलब ज़मीन में इनको दफनाया जाएगा on the campus of ashram on Monday. Prime Minister Narendra Modi express deep sadness at his death and offered condolences to the seer's followers.
इसके बाद वाली जो न्यूज़ आई है वो एससीओ से रिलेटेड आई है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड। इसमें बताया जा रहा है कि इसकी जो मीटिंग होने वाली कोरोना के दौरान, पहले ऑनलाइन ही हुई थी, कोरोना चल गया था, तो आज के टाइम में ऐसी फिजिकली लोग मीटिंग करने वाले हैं। तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कुछ बेसिक पॉइंट हम देख लेते हैं। एससीओ एक permanent inter governmental international organisation है। It is a Eurasian political, economic and military organisation, जिसका उद्देश्य है पीस को मेंटेन करना है, सिक्योरिटी को बढ़ाना है, स्टेबिलिटी बनी रहना चाहिए इस रीजन में। 2001 में इसकी स्थापना करी गई थी। एससीओ का जो चार्टर है 2002 में साइन किया गया था। इस नियम कानून के हिसाब से ही लोग काम करते। And entered into force in 2003, 2003 में ये काम चालू कर दिया था। एससीओ के क्रिएशन से पहले 2001 में कजाकिस्तान, चाइना, किर्गिस्तान, रसिया और तजाकिस्तान मेंबर हुआ करते थे संघाई फाइव के। संघाई फाइव मतलब उन्नीस सौ छियानवे इमर्ज होके आया था from a series of border demo demarcation and demilitarisation बातचीत। बॉर्डर से रिलेटेड जो इशू है, इसके साथ साथ में डीमिलिटराइजेशन से रिलेटेड जो बातचीत है, which the four former Soviet republics held with China to ensure stability along with the border. Border से रिलेटेड जो इशू है चाइना के साथ में और रशिया के साथ में, बाकी देशों के साथ में, उसको सॉल्व करने के लिए शंघाई फाइव ने बातचीत चालू करी थी। Following the accession of Uzbekistan to the organisation, इसके बाद उज्बेकिस्तान 2001 में जुड़ गया। शंघाई फाइव का नाम चेंज कर के एससीओ रख दिया गया था। इंडिया और पाकिस्तान इसके मेंबर बन गए थे 2017 में। ऑन सत्रह सितंबर 2021 it was announce that Iran would become a full member of SCO. फिर 2021 में ईरान को भी इसमें जोड़ दिया गया। इसके ढांचे की यदि हम बात करें स्ट्रक्चर की, तो इसमें क्या होता है, हेड ऑफ स्टेट काउंसिल हुआ करता है। इसकी सुप्रीम बॉडी मानी जाती है जो डिसाइड करती है इसके इंटरनल फंक्शन को and its interaction with other state and international organization and consider international issue. Head of government council हुआ करता है इसमें, जो कि अप्रूव करता है बजट को, कंसीडर करता है एंड डिसाइड करता है upon issue related to the economic sphere of the interaction with SCO. Economic issue ये उठाने का काम करता है। Council of minister of foreign affairs ये कंसीडर करते हैं डे टू डे के एक्टिविटी से रिलेटेड जितने भी मुद्दे हैं ये ये पार्ट इसकी डिस्कशन करता है। इसके अलावा रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर भी है, रेड्स है, जिसको इस्टेब्लिश किया गया था ताकि जो टेररिज्म है, सेपरेटिज्म है और एक्सट्रीमिज्म है, आतंकवाद, उग्रवाद, अलगाववाद, इससे निपटने के लिए इस रेड्स का गठन किया गया था। एससीओ के सचिवालय की यदि हम बात करें तो ये है बीजिंग में, to provide informational, analytical and organisational support. Official language की यदि हम बात करें तो जो ऑफिशियल वर्किंग लैंग्वेज है एससीओ की वो है रशियन और चाइनीज़। न्यूज़ की बात करें तो prime minister Narendra Modi travel करेंगे, समरकंद जाएंगे उज्बेकिस्तान में इसी हफ्ते, और फिर ये अटेंड करेंगे पहली इन पर्सन समिट एससीओ की, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, since COVID nineteen pandemic the ministry of external affair का कहना है। जब से कोरोना आया है ना, तो कोरोना के दौरान में फेस टू फेस मीटिंग इसकी नहीं हो रही थी, फिजिकल मीटिंग नहीं हो रही थी, लेकिन अब पहली मीटिंग इसकी होने वाली है। इसके बाद अगली न्यूज़ हम देखने वाले हैं कृष्णम राजू से रिलेटेड। एक्टर थे ये कृष्णम राजू, जिनकी डेथ हो गई है। फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर भी रहे हैं ये। लॉन्ग एक्टिंग करियर रहा था तेलुगु फिल्म वर्ल्ड में इनका। You Krishnam Raju Telugu film star 1960 और 1970 के दशक के। इसके साथ साथ में भूतपूर्व यूनियन मिनिस्टर रहे थे state for defence and external affair. इनकी डेथ हो गई है while undergoing treatment following a brief illness in hospital Gachibowli here on Sunday. 83 इनकी उम्र बताई जा रही है। इनकी वाइफ है और तीन इनकी डॉटर है। कृष्णम राजू इलेक्टेड हुए थे लोकसभा में उन्नीस सौ अंठानवे में। उन्नीस सौ अंठानवे में लोकसभा का चुनाव जीते एंड अगेन इन 1999 बीजेपी की तरफ से इनको टिकट दिया गया from the Kakinada and Narsapur constituencies. Raju was union minister of state for five years. पाँच साल रहे थे ये union minister of state during Atal Bihari Vajpayee last term as prime minister from उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर के 2004। फिर क्या होता है, राजू ने बीजेपी को छोड़ छोड़ दिया to join the Praja Rajyam party floated by mega star Chiranjeevi in 2009। 2009 में चिरंजीवी की पार्टी को इन्होंने ज्वाइन कर लिया। फिर ये क्या काम किए, वे फिर से लड़े थे Rajahmundry Lok Sabha seat in the same year but lost, लेकिन ये चुनाव हार गए थे। कृष्णम राजू और जो Chiranjeevi hailed from the same village, दोनों ही एक ही जगह से आते हैं, मोगालटूर, वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट से।
इनके यदि हम फिल्म करियर की बात करें तो फाइव एंड हाफ डिकेड, ठीक है, पाँच और लगभग हाफ डिकेड, लगभग आधा साल, लगभग दस पंद्रह साल का इनका करियर रहा था। ही एक्टेड इन एक सौ तिरासी फिल्म, एक सौ तिरासी फिल्म में उन्होंने पार्टिसिपेट किया। Krishnam Raju went by the name rebel star के रूप में इनको जाना जाता due to his rebellious acting style, ठीक है। उद्धत अक्खड़ मतलब आप विलन ही समझ लीजिए इनको। Raju started as a hero but switch to playing the role of villain. पहला हीरो फिर ये विलन के रूप में जाने जाने लगे। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत करी थी चिल्का गोरिनका उन्नीस सौ छियानवे में, लेकिन Bhakta Kannappa and Bobbili Brahmana brought him fame, दो चीज़, दो फिल्मों से ये फेमस हुए थे। राजू ने पांच फिल्म फेयर अवार्ड जीते हैं and three Nandi awards, three Nandi awards from the Andhra Pradesh state government. यहाँ की स्टेट गवर्नमेंट ने इनको तीन नंदी अवार्ड प्रोवाइड किए हैं। कृष्णम राजू की जो जर्नी थी फिल्म में ran parallel to of greats in industry at time including N T Rama Rao, Akkineni Nageswara Rao and Krishna, ये सारे लोगों के साथ में ये भी चले थे। Baahubali star Prabhas is son of his younger brother Surya Narayan Raju. इनके जो यंगर ब्रदर है, छोटे भाई हैं सूर्य नारायण राजू, प्रभास इनके ही सन हैं। ज्ञानवापी मस्जिद का आज फिर से उल्लेख आया है न्यूज़पेपर में, तो ज्ञानवापी के बारे में थोड़ी सी जानकारी आप देख लीजिए। ज्ञानवापी मस्जिद जो फे, फेमस है काशी विश्वनाथ टेम्पल, उसके नेक्स्ट नंबर में ये स्थित है। इसका निर्माण किया गया था सोलह सौ उनहत्तर में during the reign of Mughal emperor. ठीक है, रेन मतलब होता है राजकाज, राजशाही शासन। तो मुगल एम्परर औरंगजेब के शासन में इसका निर्माण हुआ था। उन्नीस सौ छत्तीस में तीन Muslim petitioner had earlier demanded that the entire complex be declared a mosque. उन्नीस सौ छत्तीस में एक याचिका दायर की गई कि इसको जो है डिक्लेयर किया जाना चाहिए मॉस्क के रूप में। However this petition was dismissed by the Allahabad High Court in उन्नीस सौ बयालीस। Kashi Vishwanath temple Gyanvapi mosque dispute was raised again during the campaign उन्नीस सौ नब्बे के दशक में for the construction of Ram Mandir, जब राम मंदिर का निर्माण के जोर शोर से चल रहा था तो उसकी बस यही हिस्ट्री बताई जाती है। उन्नीस सौ इक्यानवे में the local priest filed a petition and move the Varanasi court. उनका कहना था जो ज्ञानवापी मस्जिद है इसका निर्माण किया गया था मुगल एम्परर औरंगजेब के द्वारा काशी विश्वनाथ मंदिर को तोड़कर उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो अब ये डिमांड कर रहे हैं कि मॉस्क यहाँ पर हटा दो और ये जो जगह है हिंदू लोगों को दे दो।
वही केसेस अभी चल रहा है, फिर विवाद चलते ही जा रहा है, अभी उसकी सुनवाई चल ही रही है, इसलिए सिक्योरिटी को टाइट कर दिया गया है, यही न्यूज़ आई है।